Hello everyone. My name is Murtaza Quaid, a seasoned chartered accountant with over 10 years of diversified experience in financial reporting. I welcome you all to this SBR orientation session. जो paper आज हमने discuss करना है उसका नाम है Strategic Business Reporting, that is SBR. और आज के डिस्कशन में हम इस पेपर के हर पहलू को देखेंगे, जैसे कि SBR का कोर्स कंटेंट क्या है, इस पेपर का डिफिकल्टी लेवल क्या है, इस पेपर में ACCA के एग्जामिनर की आपसे क्या एक्सपेक्टेशन होगी, SBR का पासिंग परसेंटेज कितना है और इस एग्जाम का ओवरऑल स्ट्रक्चर कैसा है। और सबसे आखिर में हम आपके साथ एक मुकम्मल study plan share करेंगे, that is our smart study plan, ताकि आप इस सब्जेक्ट की तैयारी अपनी आने वाली अटेम्प्ट के लिए अच्छे से कर सकें। SBR ACCA के बेहतरीन पेपर में से एक है। मैं पिछले सात सालों से इस टीचिंग प्रोफेशन के साथ वाबस्ता हूं और इस अरसे में मैंने ca Pakistan के, ACCA के, ICW के, even cost and management accounting की क्वालिफिकेशन के, financial reporting के बहुत से पेपर्स देखे हैं, लेकिन SBR का एक अलग ही लेवल है। इस पेपर की सोफिस्टिकेशन एंड एक्सेलेंस बहुत ही बेहतरीन है। It is one of the most remarkable paper you can think of. अगर हम SBR के कोर्स को ब्रॉडली कैटेगराइज करें तो इस पेपर में ये मेजर एरियाज हैं। सबसे पहले हम IASB का कॉन्सेप्चुअल framework देखेंगे। एक मशहूर कहावत है, the strength of a building is in its foundation, और IASB का कॉन्सेप्चुअल framework सारे अकाउंटिंग और reporting standards की बुनियाद है, फाउंडेशन है। अगर हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग और रिपोर्टिंग पर अपनी ग्रिप को मजबूत करना चाहते हैं तो हमें यकीनन इस एरिया पर अपनी ग्रिप बहुत ज्यादा मजबूत रखनी होगी। इसके बाद हमारे कोर्स का अगला मेजर एरिया है international accounting standards and international financial reporting standards. इस एरिया में हम बहुत सारे accounting standards को कवर करेंगे। इस एरिया को मजीद दो हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। पहले हिस्से में वो accounting standards हैं जो हमने already financial reporting के पेपर में कवर कर चुके हैं, हम उन standards को या तो रिवाइज करेंगे या फिर हम उन standards का एक extended version SBR में कवर कर रहे होंगे। फॉर एग्जाम्पल, हमने IAS 37 financial reporting में कवर किया था, लेकिन SBR में इसे फिर से शामिल किया गया है। फॉर एग्जाम्पल, हमने IAS 40 investment property financial reporting में कवर किया था, लेकिन SBR में इसे फिर से शामिल किया गया है। और इस तरह के बहुत से standards हैं जो कि हमने already financial reporting के पेपर में कवर किए थे, हम उन्हें SBR में दोबारा से कवर कर रहे होंगे। और दूसरे हिस्से में हम SBR में कुछ बिल्कुल नए accounting standards को कवर करेंगे जो आज से पहले हमने कभी कवर नहीं किए। फॉर एग्जाम्पल, हम IFRS 2 share based payment के स्टैंडर्ड के हवाले से डिस्कशन करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, हम IAS 19 employees benefit का स्टैंडर्ड कवर कर रहे होंगे। ये वो accounting standards हैं जो कि हम पहली बार इस SBR के पेपर में सीखेंगे।
इसी एरिया में हमने फाइनेंशियल instruments को भी कवर करना है। आप सोच रहे होंगे कि फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का स्टैंडर्ड तो हमने फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के पेपर में पहले ही कवर किया हुआ है, लेकिन यकीन जाने आपने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को कवर ही नहीं किया। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को जितना हमने फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के पेपर में सीखा था, वो इस फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के टॉपिक का बमुश्किल 5 से 10% हिस्सा है। SBR में फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की कवरेज काफी वसी रखी गई है। बेसिकली फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की दुनिया के लगभग सारे ही accounting standards आपके SBR के पेपर में कहीं ना कहीं किसी ना किसी वे में कवर किए जाएंगे। हमने इस एरिया को बहुत अच्छे से कवर करना है और बहुत डिटेल में कवर करना है और हमारे स्टडी टाइम का लगभग 40 से 45% हिस्सा इन IASs और IFRSs की कवरेज में लगेगा। बेसिकली इस IAS और IFRSs के एरिया में कुछ पुराने accounting standards की रिवीजन और कुछ नए accounting standards को हमने कवर करना है। एक बहुत ही अहम स्टैंडर्ड जो हमने कवर करना है वो है IFRS 9, that is financial instrument, जो कि एक समंदर है या यूं कह लें कि बहुत ही गहरा समंदर है। IFRS 9 का स्टैंडर्ड इतना वसी, इतना लेंदी है कि सिर्फ IFRS की बुक में इसको 750 से ज्यादा पेजेस पे कवर किया गया है। ये टॉपिक फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की फील्ड का सबसे ज्यादा मुश्किल, सबसे ज्यादा चैलेंजिंग टॉपिक है और हमें इसे बहुत अच्छे से अपने एग्जाम के लिए कवर करना है। इसके अलावा हमने IFRS 16 that is leases, IFRS 15 that is revenue from contract with customers, IAS 12 that is income taxes, in standards को मजीद तफसील से कवर करना है। हमने इन सारे इंपॉर्टेंट standards की कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज करनी है, कॉन्सेप्चुअली भी और प्रैक्टिकली भी, क्योंकि ये सारे standards ना सिर्फ हमें अपने एग्जाम में अच्छा स्कोर हासिल करने में हेल्प करेंगे बल्कि हमारे प्रोफेशनल करियर में भी हमें आगे बढ़ाने में हेल्प कर रहे होंगे। इसके बाद अगला एरिया जो हमने हैंडल करना है वो है ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स यानी कि कंसोलिडेशन। अब कंसोलिडेशन भी हमने पहले फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के पेपर में कवर किया था, बट SBR में हम कंसोलिडेशन को बिल्कुल स्क्रैच से कवर करेंगे। कंसोलिडेशन भी एक ऐसा टॉपिक है SBR के एरिया में जो कि हमारी स्टडी टाइम का सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑक्यूपाई करेगा। तकरीबन 40 से 45% टाइम हम इस एरिया पे लगा रहे होंगे और बेसिकली कंसोलिडेशन के एरिया को भी हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक है बेसिक कंसोलिडेशन जो हमने पहले फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के पेपर में सीख चुके हैं, और दूसरा है एडवांस कंसोलिडेशन, और ये एरिया आप पहली बार SBR में कवर करेंगे। आप सोच रहे होंगे कि बेसिक कंसोलिडेशन तो हमने ऑलरेडी FR में टेस्ट हो चुका है तो ये SBR में दोबारा नहीं पूछा जाएगा, लेकिन यकीन जाने ये एक गलत फहमी है। इवन बेसिक कंसोलिडेशन का जो ये एरिया है वो आपके SBR के एग्जाम में अक्सर 7 से 9 मार्क तक टेस्ट किया जा सकता है। हमें इससे अंदाजा होता है कि SBR का एग्जामिनर सब एरियाज को थोरोली कवर करता है। हमारा बेसिक जितना मजबूत होगा हम उतना ही अच्छा एग्जाम में परफॉर्म कर सकेंगे और उतना ही अच्छा एडवांस एरियाज, एडवांस कॉन्सेप्ट को समझने में, में आसानी होगी। तो हमने बेसिक कंसोलिडेशन की कॉन्सेप्ट्स और प्रैक्टिस दोनों को थोरोली कवर करना है। जिन स्टूडेंट्स का बेसिक कंसोलिडेशन ऑलरेडी अच्छा है वो इस एरिया को क्विकली कवर कर सकते हैं, बट मेक श्योर कि आप सारी चीजों को कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करें, आप कोई भी चीज स्किप ना कर रहे हो।
वंस आपका बेसिक कंसोलिडेशन का एरिया कवर हो जाएगा, फिर हमने एडवांस कंसोलिडेशन का एरिया देखना है। इस एरिया में हम बहुत से कॉम्प्लेक्स सिनेरियोज को कवर करेंगे, जैसे कि जॉइंट अरेंजमेंट्स, जैसे कि हेल्प फॉर इंस्टीट्यूशंस, जैसे कि स्टेप एक्विजिशन और डिस्पोजल ऑफ सब्सिडरी के ट्रांजैक्शंस वगैरह। एक फॉरेन कंट्री में अगर हमारी सब्सिडरी है, यानी कि कोई फॉरेन सब्सिडरी है, तो हम इसकी भी रिपोर्टिंग इंप्लीकेशंस देख रहे होंगे। बेसिकली एडवांस कंसोलिडेशन का एरिया हमारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स, हमारे बेसिक कंसोलिडेशन के ऊपर ही डिपेंडेंट है। हम जितना अच्छा बेसिक चीजें कॉन्सेप्चुअली पता होंगी, उतना ही अच्छा हम एडवांस एरिया कवर कर सकेंगे। कंसोलिडेशन के एरिया की कवरेज के बाद SBR के कोर्स के जो रिमेनिंग एरियाज है वो बहुत ही कम वक्त में, वो बहुत ही कम टाइम में कवर हो जाएंगे। जैसे कि एक एरिया हमने कवर करना है एथिक्स का, जहां हम अकाउंटेंट के कोड ऑफ एथिक्स को कवर करेंगे। इस एरिया में हम कोड ऑफ एथिक्स के कंटेंट को कवर करेंगे, जैसे कि अकाउंटेंट्स को कौन-कौन से एथिकल standards को फॉलो करना चाहिए, इन एथिकल standards को किस तरह के थ्रेट्स हो सकते हैं और इन एथिकल गाइडलाइंस को रियल वर्ल्ड सिनेरियोज में किस तरह से अप्लाई किया जाएगा। एथिक्स का एरिया बहुत ही दिलचस्प है क्योंकि इसका कंटेंट बहुत ही प्रैक्टिकल और बहुत ही इंगेजिंग है। यहां हम फ्रॉड डिटेक्शन, क्रिएटिव अकाउंटिंग और पर्सनल बायसेस, ये सारी चीजें डिफरेंट केस स्टडीज के थ्रू सीख रहे होंगे। इसके बाद हम एक सेगमेंट को एक्सप्लोर करेंगे जिसका नाम है analysis and interpretation of financial statements. आप सोच रहे होंगे कि ये तो वही रेशियोज वाला टॉपिक है ना जो हमने पहले एफईआर में कवर किया था, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। SBR के पेपर में इस टॉपिक का स्कोप बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। इस टॉपिक में हम alternative performance measures that is APM को देख रहे होंगे। आज की दुनिया रिवायती रेशियो से आगे जाकर नए कस्टमाइज रेशियोज पर बात कर रही है, जो कि हर कंपनी अपने लिए खुद बनाती है, अपनी परफॉर्मेंस को असेस करने के लिए, अपनी परफॉर्मेंस को मेजर करने के लिए। इसके बाद पेपर के आखिरी हिस्से में हम करंट इश्यूज पे बात करेंगे, that is current affairs. SBR के एग्जाम में एग्जामिनर 8 से 10 मार्क्स करंट इश्यूज को अलोकेट करता है ताकि वो ये असेस कर सके कि आप फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की दुनिया में करंट डेवलपमेंट से कितना अवेयर है। इस एरिया में हमने करंट ट्रेंड्स और अपडेट्स के बारे में देख रहे होंगे, जैसे कि आजकल इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग में क्या चल रहा है, सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग और क्लाइमेट चेंज की रिपोर्टिंग के हवाले से इस standards पे क्या काम हो रहा है, और जो न्यू accounting standards आने वाले वक्तों में इन प्रोसेस है, इन पाइपलाइन है, उनके ऊपर क्या अपडेट है, उनसे रिलेटेड क्या डेवलपमेंट चल रही है। असल में इस सेक्शन के थ्रू आपका एग्जामिनर अकाउंटिंग और फाइनेंस की दुनिया में जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं उनको परखना चाहता है। आपका एग्जामिनर ये जानना चाहता है कि आप फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की दुनिया में दाखिल होने के लिए तैयार है भी या नहीं। SBR के ओवरऑल कोर्स कंटेंट को देखते हुए ये पेपर बहुत ही ज्यादा चैलेंजिंग, बहुत ही ज्यादा मुश्किल लगता है, लेकिन यकीन जाने इस सब्जेक्ट का पासिंग रेशो आपके ACCA के प्रोफेशनल लेवल के बाकी एग्जाम से काफी ज्यादा बेहतर है। मैं आपको यकीन दिलाता हूं, आपको ये पेपर ना सिर्फ एजुकेशनल पर्सपेक्टिव से बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग तो लगेगा ही लगेगा, साथ में आप इसे बहुत ज्यादा एंजॉय भी करने वाले हो।
ये सब्जेक्ट आपके प्रोफेशन की बुनियाद है। एक सक्सेसफुल Chartered Accountant बनने के लिए फाइनेंशियल अकाउंटिंग और financial reporting की स्किल्स का अच्छा होना, उनमें महारत होना आपके प्रोफेशनल करियर के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अब हम बात करते हैं कि हमने अपनी स्टडीज को कैसे लेकर चलना है। सबसे पहले हमने ये orientation session देखना है, फिर हमने स्मार्ट स्टडी प्लान को देखना है। स्मार्ट स्टडी प्लान को इस तरह से प्लान और डिजाइन किया गया है कि आपका स्टडी शेड्यूल ऑप्टिमाइज हो सके। इसमें हमारे पास वीकली टारगेट्स आ रहे होंगे कि हर वीक हमने कौन से लेक्चर्स देखना है, हमने कौन से accounting standards को कवर करना है और किस तरह से प्रॉपर टाइम फ्रेम में हम कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर कर रहे होंगे। हमारे इन सारी डिस्कशन का ऑब्जेक्टिव SBR के पेपर में मैक्सिमम स्कोर करना है, लेकिन इसके लिए हमने हर हफ्ते कम से कम 10 घंटे पढ़ना है। या तो दिन में थोड़ा-थोड़ा करके पढ़ लें या फिर वीकेंड्स पर ज्यादा, वीकडेज में कम, जैसे आपके शेड्यूल के हिसाब से आपको कन्वीनियंट हो। ये जो ऑनलाइन सेशन है ये हमें बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है, लेकिन हर हफ्ते में कम से कम 8 से 10 घंटे की कवरेज, हर हफ्ते में 8 से 10 घंटे के लेक्चर्स लाजमी कवर करना है ताकि आपकी परफॉर्मेंस बेहतर से बेहतर हो सके। हमारा टारगेट है कि हमने एग्जाम से कम से कम 2 हफ्ते पहले तक अपने कोर्स का सारा content including past papers, assignments, lectures, notes सब कुछ मुकम्मल तौर पे कवर कर लेना है। इस अप्रोच से आप आखिर के 2 हफ्ते में एग्जाम के लिए कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन कर पाएंगे, जिस दौरान आप नए पास पेपर्स की प्रैक्टिस करेंगे और लाइव एग्जाम प्रिपरेशन सेशंस वगैरह अटेंड कर सकेंगे। आपकी स्टडी जर्नी इस orientation session से शुरू होगी, उसके बाद स्मार्ट स्टडी प्लान को देखना है और फिर लेक्चर को दी हुई स्ट्रक्चर्ड सीक्वेंस में कवर करना है। इस सीक्वेंस को फॉलो करके आप अपने स्टडीज की इफेक्टिवनेस को मैक्सिमम लेवल पे ले जा सकते हैं। अगर किसी भी वक्त आपको कोई भी क्यूरी, कोई भी कंफ्यूजन हो, आप मुझे हमेशा व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। देखिए, अपने ट्यूटर से टच में रहना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उन्हें अपनी स्टडीज के बारे में अपडेट करें, इससे आप होपफुली बेहतरीन रिजल्ट हासिल कर सकेंगे। हम SBR के पेपर में मैक्सिमम स्कोर हासिल करने के गोल से किसी भी पॉइंट पे पीछे नहीं हटना, ना आपने पीछे हटना है ना मैं आपको पीछे हटने दूंगा। अपनी डिस्कशन को कंक्लूड करने से पहले हम एग्जामिनेशन पेपर के स्ट्रक्चर पर भी थोड़ी बात कर लेते हैं। आपका पेपर 100 मार्क्स का है जो कि 2 सेक्शंस में डिवाइडेड है, section A and section B. Section A 50 marks, section B 50 marks. By the way सारे के सारे क्वेश्चंस कंपलसरी होंगे। सेक्शन ए में 2 क्वेश्चंस होंगे। पहला question that is question number 1 consolidated financial statements पर होगा जिसकी वेटेज 30 मार्क्स होगी, और दूसरा क्वेश्चन एथिकल एरियाज और एथिकल इंप्लीकेशन से होगा जिसमें accounting इंप्लीकेशंस भी टेस्ट की जा सकती है। तो क्वेश्चन नंबर 2 खास तौर पर IAS, IFRSs और एथिकल एरिया से टेस्ट किया जाएगा और इसकी वेटेज अराउंड 20 मार्क्स होगी। इसके बाद सेक्शन बी में भी हमारे पास 2 क्वेश्चंस होंगे। सेक्शन बी में जो 2 क्वेश्चंस होंगे इनकी वेटेज 25 मार्क्स ईच होगी।
Question number 3 and question number 4। Question number 3 और क्वेश्चन नंबर 4 में डिफरेंट मल्टीपल accounting standards को टेस्ट किया जाएगा और इन क्वेश्चंस के मल्टीपल सब पार्ट हो सकते हैं। For example part A, part B, part C and part D. हर एक पार्ट में हमसे एक या दो accounting standards पूछे जा सकते हैं। इन सारे डिस्कशन का इस एग्जाम स्ट्रक्चर को बताने का पर्पस है कि आपके एग्जाम के, आपके SBR के कोर्स की कवरेज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने पूरा कोर्स थोरोली कवर करना है। इसी तरीके से जो क्वेश्चन नंबर 4 है, जो कि 25 मार्क का क्वेश्चन है, ये सवाल एपीएम से रिलेटेड होगा या इसमें भी कोई ना कोई accounting standard पूछा जाएगा। सेक्शन बी में हमसे करंट इश्यूज भी टेस्ट किए जा सकते हैं, लेकिन जो आपकी एग्जामिनेशन का करंट फॉर्मेट है, इस फॉर्मेट में इन करंट इश्यूज की टेस्टिंग 8 से 10 मार्क्स से ज्यादा की नहीं होगी। कुल मिलाकर ये एक 100 मार्क का पेपर है और हमारा ऑब्जेक्टिव मैक्सिमम स्कोर हासिल करना है। एक और बात बताता चलो, SBR के पेपर में 65, 70, यहां तक कि 80 मार्क्स लेना कोई बड़ी बात नहीं है। बहुत से स्टूडेंट्स ये स्कोर हासिल करते हैं और आपको भी इसके लिए कोशिश करनी है। सही तरीके से अपनी स्टडीज को लेकर चलें, सही तरीके से सारे सेशंस को ध्यान से अटेंड करें। वैसे तो मैं आपको सारा मटेरियल, सारे क्लास नोट्स प्रोवाइड करूंगा ही, लेकिन अपने ज़ाती नोट्स जरूर बनाएं। आपको किसी एडिशनल स्टडी टेक्स्ट की जरूरत नहीं होगी, एग्जाम किट लेना काफी होगा आपके लिए, मगर आपके ज़ाती नोट्स आपके रिवीजन में बहुत हेल्प कर रहे होंगे। इसी के साथ I am signing off, wish you all the best in your studies. Thank you.